राम राम सारे भैया ने, स्वागत है भाई एक नई वीडियो में। दोस्तों Pakistan super league T twenty match number third Multan Sultan versus Quetta. और दोस्तों इस मैच में आपको वो प्लेयर कौन सा जो आपको ग्रैंड लीग जीतने से रोकेगा उसका नाम बताऊंगा मैं। अगर उसको आप जीएल टीम से बाहर कर दोगे तो आप जीएल जीतोगे, लेकिन किस तरह जीतोगे वो आपको मैं बताऊंगा वीडियो में। तो वीडियो के साथ चिपके रहना और भाई अपना चैनल है उसको करना सब्सक्राइब। तो दोस्तों इस वीडियो में जीएल कॉम्बिनेशन, स्मॉल लीग की क्या टीम है, GL captain vice captain, small league captain vice captain, बहुत से प्लेयर स्क्वाड में ऐड हुए हैं, कौन से खेलेंगे सब कुछ बताऊंगा मैं। ये है आपका अपना टेलीग्राम का चैनल Duhan Fantasy House. इसमें दोस्तों आपको मिलती हैं फाइनल टीम टॉस के बाद प्लेइंग इलेवन। और भाई आपको मैं जो प्रिडिक्शन है वो भी देता हूँ मैं। ये देखो भाई आपको मैंने दी थी प्रिडिक्शन कि मैंने उस मैच में मुनी को नहीं लिया और मुनी भाई सस्ते में आउट होगी पहले ओवर में। तो आपको ऐसी प्रिडिक्शन मिलती है टेलीग्राम पर। तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, लिंक मैंने दे रखा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है दोस्तों। तो भाई मैच होगा आठ बजे, तो भाई आपको टीम मिल जाएगी टाइम से पहले ही। तो आ जाना टेलीग्राम पर, टॉस होते ही आपको टीम मिलेगी। जीएल की टीम भी आपको दे सकता हूँ या फिर मिनी जीएल की टीम भी आपको दे सकता हूँ मैं। तो भाई ये अपना टेलीग्राम है, इसको कर लेना ज्वाइन। तो अब हम बात करेंगे प्लेइंग इलेवन की, Multan Sultan vs Quetta. तो भाई तीसरा मैच है, ये मैच होगा भाई मुल्तान क्रिकेट ग्राउंड में। आपको पता है भाई मुल्तान सुल्तान वीरेंद्र सहवाग। आठ बजे मैच होगा भाई पंद्रह तारीख को। पिच रिपोर्ट देखो भाई, पिच बढ़िया है, बैटिंग करने के लायक है। तो आप अपनी टीम में चार से पाँच बल्लेबाज भर सकते हो, या फिर जो ड्रीम Fantasy ऐप्स में नया टीम क्रिएशन है वो भी आपको पता है भाई किस तरीके का है। अगर आप उसको यूज़ करोगे तो आप कम से कम छः आप या फिर सात आप ले सकते हो बल्लेबाज, तो आप उसको भी यूज़ कर लेना। तो भाई बल्ले पर बॉल आएगी, अच्छी पिच है भाई, गुड पिच है। अब बात करते हैं मुल्तान की प्लेइंग इलेवन। यहाँ पर है भाई Rizwan, Shan Masood, Usman Khan, David Miller, Kieron Pollard, Khushdil Shah, Usama Mir, Shahnawaz Dahani, Akeal Hosein, Ihsan Jannat और भाई समीन गुल। अब बात करते हैं क्वेटा की playing eleven. Jason Roy, Saud Shakeel, Guptill. तो ये कुछ है भाई पॉसिबल। गुप्टिल को खिलाना चाहते तो भाई आप तो उसके बाद देख लेना। अगर क्वेटा गुप्टिल को खिलाएगी तो आप जीएल में लेना, ठीक है, क्योंकि फॉर्म में नहीं है तो आपको जीएल जिता सकते हैं।
Sarfaraz, Iftikhar, Wanindu, Mohammad Nawaz, Dwaine Pretorius, Odean Smith, Naseem Shah और मोहम्मद हसनैन। तो ये थी भाई क्वेटा की प्लेइंग इलेवन जो आपने भाई देख ली भाई। तो भाई एक प्लेयर और है मोहम्मद हफीज़, वो भी खेलेगा, लेकिन आपको बताऊंगा वो किस तरह खेलेगा। तो ठीक है दोस्तों, अब चलिए दोस्तों हम अपनी स्मॉल लीग की टीम बनाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपर में। देखो भाई यहाँ पर रिजवान, अकमल और सरफराज, ये तीनों हैं भाई। तो सबसे सेफ प्लेयर हैं वो हैं रिजवान, उसके बाद है अहमद। अब देखो भाई सरफराज विकेट कीपर हैं और उमर अकमल ये भी विकेट कीपर हैं। तो मुझे लगता है भाई सरफराज खुद खेलेगा, अकमल को चांस नहीं देगा। बाकी हो सकता है कि भाई किसी को हटाकर अकमल को खिलाया जाए, लेकिन अकमल भी बहुत ही तगड़े T20 के बल्लेबाज रह चुके हैं। फिलहाल वो पाकिस्तान की टीम से बाहर है, लेकिन मुझे लगता है कि भाई अकमल का थोड़ा सा चांस बनता है, लेकिन उसके बीच में अहमद आ जाएंगे तो भाई मुझे लगता है कि भाई नहीं खेल पाएंगे। लेकिन टॉस के बाद आपको सब कुछ पता हो जाएगा। बाकी आप रिस्क चाहते हो लेना तो भैया आप अकमल को जीएल में रख लेना। और दोस्तों वो प्लेयर है रिजवान जो आपको जीएल जीतने से रोकेगा। पहले मैच में सत्तर प्लस की पारी खेली थी भाई रिजवान ने, तो भाई ये प्लेयर है, इसको सब लोग करेंगे ट्राई स्मॉल लीग में, तो वो तो भाई आपका हक बनता है ट्राई करना, कैप्टन भी ठोक सकते हो। कंसिस्टेंट प्लेयर है भाई, लगातार पे लगातार परफॉर्म कर रहा है। और भाई आपको पता है T20 के नंबर वन बल्लेबाज रह चुके हैं, लेकिन फिलहाल सूर्या ने इनकी जगह ले ली है। तो भाई आज के मैच भाई बहुत से भाइयों के रिजवान होंगे सीबीसी, तो हम भी भाई रिजवान के साथ जा रहे हैं। बाकी आपको सरफराज चाहिए तो भाई ले सकते हो। बैटिंग ऑर्डर चार नंबर है, अगर आप दोनों को ट्राई करो तो भाई कर सकते हो अपनी टीम में, लेकिन मैं सिर्फ जाऊंगा रिजवान के साथ। लेकिन भाई मैं चाहता हूं कि मैं अहमद की जगह पर एक्स्ट्रा बॉलर लूँ, तभी मैंने अहमद को नहीं लिया। बैटर की बात करते हैं, शान मसूद को मैंने लिया है, इफ्तिकार को मैंने लिया है, क्योंकि इफ्तिकार बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हैं। और यहाँ पर एकमात्र प्लेयर है जो कि हम ट्राई कर सकते हैं, वो कौन सा दोस्तों सबको पता है, डेविड मिलर। आप देखो भाई बैटिंग की पिच है तो पोलार्ड को ट्राई कर सकते हो। मुंबई इंडियंस की तरफ से भाई बहुत साल खेला है पोलार्ड, और आपने देखा भाई कितनी तगड़ी बल्लेबाजी करते हैं और गेंदबाजी भी करने लग गए ना तो कमाल हो जाएगा। तो दोस्तों मैं नहीं ले रहा, आप ले सकते हो पोलार्ड को। अब यहाँ पर जैसन रॉय हैं, ये भाई हिट और मिस के प्लेयर हैं, अगर चल गए ना तो आपको ग्रैंड लीग पक्का जिताएंगे। ठीक है दोस्तों, तो भाई अगर आप इनको स्मॉल लीग में ले रहे हो तो सीधा कैप्टन ठोको भाई, वरना इसको मत रखो। लेकिन हाँ जीएल में पक्का कैप्टन ठोकना भाई, कुछ भी हो, चाहे बैटिंग हो बाद में चाहे पहले हो, चल गया तो भाई कम से कम पचास साठ रन ठोक के चला जाएगा।
आप यहाँ पर खान साहब को ले सकते हो जो कि खेलेगा। बाकी मैं सिर्फ तीन ही ले रहा हूँ बैटर। बाकी मेरा तो मन था कि भाई मैं चार से पाँच बैटर लूँ, लेकिन भाई थोड़ा सा पाकिस्तान में मैच है तो प्लेयर भी कोई ढंग का नहीं मुझे लग नहीं रहा, तो इसलिए मैं सिर्फ तीन ही बैटर के साथ जाऊंगा। तो आप चाहो तो भाई यहाँ पर पोलार्ड और उस्मान खान को ले सकते, लेकिन मैं यहाँ पर दोस्तों ऑलराउंडर ज़्यादा लूँगा, क्योंकि देखो दोस्तों ऑलराउंडर बैटिंग बॉलिंग करेगा। तो यहाँ पर भाई गुप्टिल भी हैं, गुप्टिल और यहाँ पर जैसन रॉय, हो सकता है कि गुप्टिल और जैसन रॉय ओपनिंग कर जाए भाई एक साथ आज। अगर भाई दोनों ओपनिंग करेंगे तो भाई स्मॉल लीग में आप किसी के साथ रिस्क लेना भाई, अगर दोनों को टीम में रखो तो भाई सीबीसी का, लेकिन जीएल में दोनों को ठोक सकते भाई एक टीम में सीबीसी। बैटर के पीछे है, क्या पता भाई आपको दोनों बढ़िया पार्टनरशिप करके दे दी। Will Smith भी हैं और भाई स्किल और यहाँ पर एहसान अली, तो प्लेयर बहुत है भाई, स्क्वाड बहुत बढ़िया है, लेकिन हम सिर्फ जो सेफ है उनको ले रहे हैं। अगर हम इनको लेते ना, ये बंगलाजई, रोसो, एहसान, टीम डे, तो वो एक ग्रैंड लीग की टीम बन जाएगी। अब बात करते भाई ऑलराउंडर में, one of the most player Wanindu Hasaranga, Pakistan में प्लेयर भाई जलवा दिखा सकता है, बैटिंग करेगा लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे है, सात और आठ नंबर पर, इन दोनों का बैटिंग ऑर्डर एक सा ही है। तो देखो भाई दोनों स्पिनर हैं तो दोनों को आप मिनी जीएल में ट्राई कर लेना। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पर नवाज को नहीं लेना चाहता, मैं यहाँ पर ले रहा हूँ भाई हसरंगा को। अब यहाँ पर खुशदिल हैं भाई, आप खुशदिल के साथ जा सकते हो भाई, बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। मोहम्मद हफीज़ भाई, ये भाई थोड़े से भाई बूढ़े हो चुके हैं, लेकिन चलेंगे ना तो आपको सीधा ग्रैंड लीग जिताएंगे। फिलहाल मैं यहाँ पर भाई देखो इनकी जगह पर हसरंगा को ले रहा हूँ। आपके पास ऑप्शन है Dwaine Pretorius, Odean Smith, try करना चाहते हो भाई कर सकते हो अपनी टीम में, बाकी मैं नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ यहाँ पर एक ही ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ। तो बाकी नवाज का देखूंगा बाद में भाई, अगर मुझको भाई अच्छे बॉलर मिलेंगे ना तो नवाज को छोड़ दूंगा मैं। तो फिर देखो भाई आप यहाँ पर हफीज़ को ट्राई कर सकते हो हसरंगा की जगह पर। देखो भाई पहले ही बैटिंग पिच है, आप ज़्यादा ऑलराउंडर लेकर आप अगर रिस्क चाहते हो लेना तो ले सकते हो, लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पर नवाज को लूँगा, ठीक है। फिलहाल मैं सिर्फ यहाँ पर दो ही ले रहा हूँ ऑलराउंडर। बॉलिंग की बात करते हैं, अकील हुसैन भाई ये तगड़ा स्पिनर है भाई, आपने देखा होगा बिग बैश में बल्ले से तीस रन, दो विकेट, पंद्रह रन, तीन विकेट इस तरह परफॉर्म कर रहा है। तो आप ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो भाई, मिनी जीएल में स्मॉल लीग में ये प्लेयर आपको जिता सकता है भाई आराम से।
और यहाँ पर मैं ले रहा हूँ भाई ढानी को। देखो परसेंटेज बहुत कम है तो हमको इन्हीं प्लेयर के साथ जाना चाहिए। और भाई यहाँ पर नसीम शाह, ये प्लेयर ऐसा है भाई क्वेटा की तरफ से खेलेगा, लेकिन भाई आपको पता है भाई इनके आगे शान मसूद आएंगे, ठीक है, पोलार्ड भी आ सकते हैं, ठीक है, तो भाई आउट कर सकता है। तो ध्यान से रखना भाई, अगर आप जीएल में नसीम शाह को कैप्टन ठोक रहे हो तो आपको मुल्तान का आपको सिर्फ एक बैटर लो, बाकी ज़्यादा बैटर लो आप यहाँ पर क्वेटा के, क्योंकि नसीम को कैप्टन करोगे तो ओपनर को ही निपटाएगा, वो पावर प्ले में बॉलिंग करेगा। मैं यहाँ पर सिर्फ तीन ही ले रहा हूँ बॉलर। अब दोस्तों मैं यहाँ पर खुशदिल को ट्राई करने जा रहा हूँ। मैंने आपको बोला कि मैं तीन से चार ऑलराउंडर लेने वाला हूँ इस मैच में, ठीक है भाई। अब एक प्लेयर और बच गया यहाँ पर हसनैन, इसको मैंने रख लिया, ठीक है दोस्तों। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं, फिलहाल आपको ऑप्शन दूं मैं, नवीन उल थोड़ा मुश्किल है खेलना, और यहाँ पर भाई समीन गुल है, ट्राई कर सकते हो, तुषारा भी है, ट्राई कर सकते हो भाई इनको भी आप। उमैन आसिफ हैं, तो भाई मैंने न्यूज़ देखी थी कि भाई आसिफ खेल सकते, लेकिन दोस्तों आप ट्राई करना टॉस के बाद, और कोई ख़ास ऑप्शन है नहीं। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, हमको कैप्टन वाइस कैप्टन किन किस किस साथ जाना चाहिए। आप देखो भाई सबसे बेस्ट ऑप्शन है, सबसे सेफ, जो भाई Fantasy में नए आए हैं खेलने के लिए उनको बता दूं, अगर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करने में दिक्कत आ रही है तो आप परसेंटेज को देखकर कैप्टन वाइस कैप्टन ठोक सकते हो। तो यहाँ पर मैं मेरा खुद का personal captain vice captain Rizwan ही रहेगा, जो आपको दूंगा मैं टॉस के बाद टेलीग्राम में। तो फिलहाल अगर आपको चाहिए तो भैया आप यहाँ पर रिजवान को वाइस कैप्टन कर सकते हो। फिलहाल भाई पहले मैच में फिफ्टी प्लस करके आ रहा है, लेकिन कोई भरोसा नहीं भाई, ये क्रिकेट है, कोई प्लेयर भाई जीरो पे आउट हो सकता है, लेकिन फिर भी हमको सेफ ही प्लेयर चाहिए, चाहे वो जीरो पे आउट हो जाए, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर हैं दो प्लेयर और, असरंगा मोहम्मद नवाज, इनको आप स्मॉल लीग में और मिनी जीएल में एक साथ कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। देखो भाई कई भाइयों का डर होता है कि भाई कहीं भाई रिजवान सस्ते में आउट ना हो जाए, तो आप यहाँ पर नवाज और हसरंगा को ट्राई कर सकते हो। एक और प्लेयर है, उनका नाम लूँगा मैं यहाँ पर, वो है भाई नसीम शाह अकील हुसैन। इंपॉर्टेंट है भाई, विकेट निकाल सकते हैं। लेकिन जो मेरे सीवीसी रहेंगे पर्सनल, जो जनता भी करेगी Fantasy की, वो रहेंगे भाई यहाँ पर रिजवान और हसरंगा। दोनों की परसेंटेज सेम ही है, कोई ज़्यादा नहीं है। अगर देखो, अगर बैटर की बात की जाए तो रिजवान बेस्ट हैं, बैटिंग पिच है, लेकिन उलटफेर हो जाए, अगर आप चाहते हो कि उलटफेर हो सकता है उलटफेर इस मैच में, तो आप हसरंगा को कैप्टन ठोक सकते हो।
तो बात करते भाई यहाँ पर टीम रिव्यू। रिजवान, अगर आपको चाहिए भाई यहाँ पर अकमल और सरफराज, तो आप किसी भी एक ऑलराउंडर या फिर एक बॉलर की जगह पर दोनों को ट्राई कर सकते हो। इफ्तिकार, शान मसूद और यहाँ पर हैं मिलर। ऑलराउंडर में हसरंगा, नवाज, खुशदिल शाह और भाई बॉलर में नसीम, अकील, डानी, हसनैन। देखो भाई कोई भी मैच जिताता वो है ऑलराउंडर, तो आप ऑलराउंडर को लेना चाहते हो तो अपनी टीम में ले सकते हो एक्स्ट्रा और, समझ गए, जैसे हफीज़ हो गया, ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों ये थे भी आज की टीम, आपको कैसी लगी comment करना और भाई टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक मैंने दे रखा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो फिर मिलेंगे दोस्तों ऐसी वीडियो के साथ।